Good morning guys, welcome to Vidya 24। So guys, आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं क्लास इलेवन, class 11 का चैप्टर 11, ठीक है। चैप्टर 11 क्या नाम है? चैप्टर 11 कोशिका। तो आज हम लोग कोशिका के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। कोशिका, उसके अध्ययन, कोशिका की खोज किसने की, इनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो जान लेते हैं कि कोशिका है क्या चीज़। तो हमारे शरीर की सबसे छोटी यूनिट, सबसे छोटी इकाई को क्या कहेंगे? कोशिका कहेंगे, ठीक है। कोशिका की खोज किसने की थी? तो कोशिका की खोज सबसे पहले रॉबर्ट हुक नाम के वैज्ञानिक, जो कि 1665 में, ठीक है, 1665 में कोशिका की खोज की थी। उन्होंने कोशिका की मृत, मृत अवशेष का खोज किया था और उन्होंने पाया कि कोशिका का जो, अ, स्ट्रक्चर होता है वो एक हनीकम यानी कि मधुमक्खी के छत्ते के समान होता है और इसीलिए इसका नाम कोसा रखा गया, ठीक है। और नॉर्मली जानते हैं कि कोसा का मतलब होता है छोटा घर यानी कि छोटा कमरा, इसीलिए कोशिका का मतलब होता है छोटा कमरा, ठीक है। अब आगे जान लेते हैं कोशिका के प्रकार के बारे में। तो कोशिका जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है प्रोकैरियोटिक कोशिका, एक होता है यूकैरियोटिक कोशिका। तो प्रोकैरियोटिक कोशिका किसको बोलेंगे? ऐसी कोशिका जिसका केंद्रक वेल डेवलप्ड नहीं होता है, अच्छी तरह से विकसित नहीं होता है, उसको बोलेंगे प्रोकैरियोटिक कोशिका। और प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर जितने भी जीव होते हैं वो यूनिसेलुलर होता है, यानी कि एक कोशिकीय होता है। अब बात कर लेते हैं यूकैरियोटिक कोशिका। तो यूकैरियोटिक कोशिका के जो केंद्रक होता है वो वेल डेवलप्ड होता है, यानी कि अच्छी तरह से विकसित होता है, और इसी कारण से कोशिका क्या होता है, विभाजित होती है। और जब कोशिका विभाजित होती है तो वो मल्टीपल सेल में क्या होता है, कन्वर्ट होते जाता है और धीरे धीरे उसका आकृति बढ़ते जाता है। इसी कारण क्या होता है कि यूकैरियोटिक कोशिका जो होता है, यूकैरियोटिक कोशिका से जो जीव बनते हैं वो मल्टीपल सेलुलर होता है। बात कर लेते हैं कोशिका के संरचना के बारे में, उसके भाग के बारे में, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करेंगे कोशिका भित्ति, फिर प्लाज्मा, जीव द्रव, उसके गुण और उनके अंग के बारे में। तो चलिए एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो बात करते हैं कोशिका के केंद्रक के बारे में। तो कोशिका का जो केंद्रक होता है उसकी खोज रॉबर्ट ब्राउन नाम के वैज्ञानिक ने किया था। Robert Brown, Robert Brown. अब बात कर लेते हैं कोशिका के केंद्रक में क्या होता है। तो कोशिका के केंद्रक में क्रोमोसोम होता है, ठीक है। कोशिका के केंद्रक में क्या होता है? क्रोमोसोम होता है। अब आगे अगर देखेंगे क्रोमोसोम, तो क्रोमोसोम के अंदर में क्या होता है? तो क्रोमोसोम के अंदर में डीएनए होता है, ठीक है। और डीएनए के अंदर में क्या होता है? तो आरएनए पाया जाता है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, और आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड। आरएनए के अंदर में क्या पाया जाता है? तो आरएनए के अंदर में एमआरएनए पाया जाता है। एमआरएनए यानी कि मैसेंजर आरएनए, और मैसेंजर आरएनए जो होता है वो क्या करता है? गुणों को, कैरेक्टर को कैरी करता है। एमआरएनए के अंदर में पाया जाता है प्रोटीन, जो कि जो कि क्या पोषक का एक तत्व है। और प्रोटीन का वर्क क्या होता है? तो सेल का रिपेयर करना, सेल का मरम्मत करना, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, ये हो गया आपका क्या? केंद्रक। केंद्रक से सटा होता है ये जो ब्लू लाइक स्ट्रक्चर है, इसका नाम है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार का होता है, एक रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक smooth endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum को आर ई आर से डिनोट करेंगे, ठीक है, और स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को एस ई आर से डिनोट करेंगे। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम क्या है? तो जितने भी लैक्टिक एसिड होता है सेल के अंदर में, उन सबको क्या करता है? पैकिंग करने का काम करता है। रफ जो होता है बिंदु लाइक स्ट्रक्चर, बिंदु लाइक स्ट्रक्चर ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा है वो राइबोसोम होता है। और राइबोसोम क्या करता है कि प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया से प्रोटीन का संश्लेषण करता है, इसीलिए राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो रेड लाइक स्ट्रक्चर, इसको माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर कहा जाता है क्योंकि इसी माइटोकॉन्ड्रिया में जो एनर्जी होता है वो एटीपी के फॉर्म में आकर के स्टोर होता है। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। ये एटीपी का फुल फॉर्म होता है जो कि ऊर्जा का एक फॉर्म है। कहाँ जाके स्टोर होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में जाके स्टोर होता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है वो दो लेयर से, दो लेयर से, दो झिल्ली से बना होता है, ठीक है। और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में जो लिक्विड पार्ट होता है उसको मैट्रिक्स बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए, नेक्स्ट अंगक का नाम तो यहाँ पर पाया जाता है न्यूक्लियस, ठीक है ना, और ये रहा आपका गोल्जी बॉडी, ठीक है, गोल्जी बॉडी, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी, ये दोनों जो होता है वो लैक्टिक एसिड वगैरह को जितने भी कचरा वाला पदार्थ जो आ, मल पदार्थ है सेल के लिए, वो सबको क्या करता है, पैकेजिंग करता है, ठीक है। गोल्जी का जो होता है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स जो होता है वो थक्का लायक पतली पतली क्या होता है, परत होता है, ठीक है, जिसका दो भाग होता है, एक शीर्ष भाग और एक क्रस्ट भाग होता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं लाइसोसोम के बारे में। तो लाइसोसोम क्या होता है, तो लाइसोसोम जो होता है वो इस सेल के आत्मघाती की थैली कहा जाता है। लाइसोसोम को सुसाइडल बैग भी कहा जाता है, क्योंकि लाइसोसोम जो होता है वो देख रेख करता है। अगर सेल में किसी तरह का खराबी होता है तो अपने आप को क्या करता है, ब्लास्ट करता है, और इसके ब्लास्ट होने के कारण पूरा सेल डिस्ट्रॉय हो जाता है, ख़राब हो जाता है, और इसके कारण इससे जो कनेक्ट हुए बाकी सेल जो है वो सेफ रह जाता है, ठीक है। तो ये छोटा मोटा जानकारी सेल के बारे में। अब बात कर लेते हैं साइटोप्लाज्म, ठीक है। तो साइटोप्लाज्म क्या है, जीवद्रव्य, यानी कि इसके अंदर जो फ्लूइड, जो जेली लाइक फ्लूइड जो होता है, ठीक है ना, तरल पदार्थ जो होता है, जो कि सभी ऑर्गेन को एक दूसरे के संपर्क में जोड़े रखता है, उसको क्या बोला जाता है, उसको जीवद्रव्य बोला जाता है, और इंग्लिश से उसको साइटोप्लाज्म कहा जाता है, ठीक है। अभी राइबोसोम के बारे में बात कर चुके हैं। राइबोसोम क्या होता है, तो प्रोटीन फैक्ट्री होता है। चलिए, तो ये रहा छोटा मोटा जानकारी सेल से लेकर के। चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट। चलिएगा अब क्वेश्चन आंसर पर देखते हैं। क्वेश्चन क्या है आज का पहला क्वेश्चन, तो मनुष्य के शरीर में तंत्रिका कोशिका होती है। तंत्रिका कोशिका सबसे छोटी कोशिका या फिर अनियमित कोशिका सबसे बड़ी कोशिका या फिर एक गोल कोशिका। तो नॉर्मली हम लोग जानते हैं कि तंत्रिका कोशिका जो होता है वो सबसे लंबी कोशिका कोशिका में आता है, ठीक है। सबसे बड़ी कोशिका अगर देखा जाए तो सबसे बड़ी कोशिका हमारे शरीर का नहीं होता है। सबसे बड़ी कोशिका अगर देखा जाए तो शुतुरमुर्ग का अंडा होता है, लेकिन सबसे लंबी कोशिका देखा जाए तो हमारे शरीर का तंत्रिका कोशिका होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। तो एक प्रारूपी कोशिका के अंतर्गत क्या होता है, केवल साइटोसोम होता है, कोशिका द्रव एवं केंद्रक होता है, कोशिका झिल्ली एवं केंद्रक होता है, या फिर साइटोसोम एवं केंद्रक होता है। तो टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कोशिका द्रव एवं केंद्रक होता है, ठीक है। कोशिका द्रव एवं केंद्रक प्रारूपी कोशिका के अंदर पाया जाता है, मतलब सभी कोशिका के अंदर कोशिका द्रव और केंद्रक होता ही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। तो सेंट्रोसोम विशेष रूप से भाग लेता है। सेंट्रोसोम विशेष रूप से भाग लेता है क्या? कोशिका द्रव्य के निर्माण में, केंद्रक विभाजन में, कोशिका विभाजन में या कोशिकांग के निर्माण में, ठीक है। कोशिकांग कोशिका के अंग होता है, केंद्रक जिसको न्यूक्लियस बोलेंगे उसके विभाजन में, कोशिका के विभाजन में यानी कि साइटो और, और साइटोप्लाज्म के निर्माण में। तो थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या है? कोशिका के विभाजन में। सेंट्रोसोम विशेष रूप से भाग किसमें लेता है? तो कोशिका के विभाजन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, कोशिका यांत्रिक सहायता पाता है किसमें? गोल्जी से, केंद्रक से, या फिर केंद्रिका से, या फिर अंतर्द्रव्य जालिका से, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो अंतर्द्रव्य जालिका, है ना। कोशिका यांत्रिक सहायता किससे पाता है? तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगर यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया रहता तो और भी अच्छा होता क्योंकि उसका आंसर माइटोकॉन्ड्रिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number five, seventy eight S type का जो राइबोसोम होता है वो किसमें पाया जाता है? सेवेंटी एस, एक्चुअल में राइबोसोम जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है एट्टी एस, एक होता है सेवेंटी एस। एट्टी एस जो होता है वो यूकेरियोटिक में होता है, लेकिन सेवेंटी एस जो होता है वो प्रोकैरियोटिक सेल में पाया जाता है, जो कि यूनिसेलुलर होता है, एक कोशिकीय होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन में सिक्स होता है, रंगीन लवक को कहा जाता है क्या? ल्यूकोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, क्रीमोप्लास्ट या फिर कैरोटीन, ठीक है ना, कैरोटीन। तो रंगीन लवक सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि क्रीमोप्लास्ट, क्रीमोप्लास्ट, ठीक है। रंगीन लवक को क्या कहते हैं? क्रीमोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट जिसके कारण पत्ती हरी होती है और इसी कारण से फोटोसिंथेसिस होता है, यानी कि प्रकाश संश्लेषण होता है, जिससे पौधा अपना भोजन बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। तो ग्रेनम पाया जाता है, ग्रेनम किसमें पाया जाता है? राइबोसोम में, क्लोरोप्लास्ट में, माइटोकॉन्ड्रिया में या फिर केंद्रक में, ठीक है ना। तो ग्रेनम जो पाया जाता है वो ऑप्शन नंबर बी यानी कि क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट में ग्रेनम पाया जाता है, ठीक है ना। तो क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया के जैसा ही होता है, जिसमें एनर्जी स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है, किसमें? पेड़ पौधों में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या है? गोल्जी का गोल्जी, गोल्जी नहीं पाया जाता है। तो गोल्जी किसमें नहीं पाया जाता है? यकृत कोशिका में, श्रवण कोशिका में, स्तन की लाल रुधिर कण में, स्तनी यानी कि मैमल्स के रात लाल रुधिर कण में यानी ब्लड में या फिर अग्नाशय कोशिका में। तो एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गोल्जी नहीं किसमें, किसमें नहीं पाया जाता है? तो मैमल्स के ब्लड में गोल्जी नहीं पाया जाता है, ठीक है। और गोल्जी है क्या? तो गोल्जी जो है वो कोशिका का एक अंगक है। Next question number nine, question number nine क्या है? गोल्जी का कार्य क्या है? पाचन, श्वसन, पोषण या फिर कोशिका स्राव, ठीक ना। गोल्जी का क्या काम है? तो पाचन, श्वसन, पोषण या कोशिका स्राव। तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोशिका स्राव। गोल्जी का क्या काम है? कोशिका स्राव। एक्चुअल में उत्सर्जन का काम गोल्जी कॉम्प्लेक्स गोल्जी कॉम्प्लेक्स का काम होता है, ठीक है, ठीक है, किसका काम? उत्सर्जन। ये लैक्टिक एसिड को क्या करता है? पैकेजिंग करता है और कोशिका झिल्ली के जरिए क्या करता है, उस उस पैकेजिंग किए हुए पोटली को क्या करता है, बाहर करता है। तो अगर यहाँ देखा जाए इस ऑप्शन के हिसाब से तो कोशिका स्राव इसका काम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्या है? किनेटोकर, किनेटोकर संबंध है। तो किनेटोकर किससे संबंध है? गोल्जी के साथ, माइटोकॉन्ड्रिया के साथ, सेंट्रियोल के साथ या फिर क्रोमोसोम के साथ। तो टेन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या है? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि क्रोमोसोम के साथ, क्रोमोसोम के साथ। तो आज के लिए इतना ही, thank you.